वरी गूड मॉरिंग दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप तो आज काफी एक समय के बाद मैं आज आप से बात कर रहा हूं तो आज संडे का दिन है और आज प्लान फिर हमने बना लिया है कि आज के गुमने चलते हैं और आपको आज दिखाते हैं हम एक नई जगा एक प्यारी सी हिस्टॉरिक प्लेस तो हम आज जा रहे हैं फिर इस्ट कोस्ट रोड के ऊपर और वहां चलके आपको हम दिखाएंगे एक नई जगा और मैं सोच र है तो सतर परसेंट जो हमारे व्यूर्ज हैं वो हमारे सुब्सक्राइबर नहीं है और तीस परसेंट जो हमारे व्यूर्ज हैं वही हमारे सुब्सक्राइबर यह फिगर्स बदलनी चाहिए तो चलिए पहले सुब्सक्राइब बटन दबाईए नीचे उसके बाद बात करते नहीं मैं बजाग कर रहा हूँ आपको मैं लेके चल रहा हूँ आज एक नई जगा एक प्यारी सी जगा और मुझे यकीन है कि आप हमारे चैनल पर बार बार लोटेंगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आप हमें नए नए प्यारे प्यारे कमेंट्स लिखके भेजेंगे कि हमें अपने व्लॉग्स और कैसे इंप्रूफ करने चाहिए तो चलिए, मिलते हैं तोड़के हुए तोड़के हुए जैसा मैं आपको बता रहा था कि हम जा रहे हैं आज की गूमने तो यह है फेमस चिन्नाई की ECR जानी की East Coast Road तो इसके East Coast Road जो है एक्चुली शुरू होती है कैलकटा से और यह जाती है नीचे कन्या कुमारी तक तो यह पूरी रोड जो है यह बे ओफ बेंगॉल के साथ-साथ चलती है फ्रों कैलकटा तो वाईजाय कहने की विशागा पटनम वह से आगे चिन्नाई चिन्नाई से आगे पुटुचरी यहां से रमिश्वरम और टुटी कोरेन होते हुए यह कन्या कुमारी तक जाती है तो अब तक तो आप जान गए होगे अगर हम लोग ECR के उपर ट्रेवल कर रहे हैं तो हम किस तरफ जा रहे हैं जी हां आपने सही पहचाना हम जा रहे हैं महाबलीपुरम और महाबलीपुरम वाली चीजे हैं जो आपने दिखाए तो आज हम आपको ऐसी ही एक और जो है पुरानी चीज दिखाएंगे जो की इंशेंट इंडिया की है वो उसी टाइम की है उसी काल की है तो चलिए पहुँच के आपको दिखाता हूँ मैं क्या वो चीज है तो यह हम अभी आये हैं यहां पर टिकेट काउंटर है आजकल सारे आर्चिलोजिकल जो बॉन्यूमेंट्स हैं के लिए एक बहुत अच्छी चीज जो आजकल हो गई हुई है वो यह है कि यू केन बाई योर टिकेट बाई स्कैनिंग और पेंग तो यह देखे मैंने गैलरी ओपन कर ली है और गैलरी में जैसी ओपन किया है तो यह एसाइएमनी.com का वेबसाइट कुल जाता है तो यहां पर जाके आप अराम से अपना टिकेट कुक कर सकते हैं तो यह हम अभी आगे अंदर टिकेट हमने ले लिया था उसको अनलाइन वाला टिकेट और यह जस्ट मुविंग इंसाइड नो अभी देखते हैं शोर टेंपल आगे है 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 अएजर पर टेंदान इचरो आ देखते हैं है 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 जो जो यह है जो सकते हैं कि आण वास्तिल के भारत के अब इंधानने विश्ट्थ को फिर पांगब देरा धिर के भारत के अब दोबेगे श्तेथेटेट्थ थाइडए थिण सवाल जो आपने का श्तुर मंदे भारत के आदक्षिन टम राजे तम्लादू के महावलि पूरम्रें श्तेटेट्चिन इस मंदर की संग्रक्षना पिरमिट के जैसी है, यहां पर काफी अच्छी तरह से खूप सूरत नक्ताशी करते हुए अलग अलग जीव जन्तुओं की प्रतिमा बनाई गई गई यह मंदर इतना पौरानिक हो गया है कि इसे संग्रक्षत करने के लिए विनेसको विश्व दरुहर में सूची में इसको 1984 में शामिल कर लिया गया इस शोर मंदर का निर्मान के बारे में बदाया जाता है कि इसे पल्लव राजा नर्सिम बर्मन प्रथम इसे द्वारा निर्मानत किया गया था महाबलीकूरम में स्थित इस शोर मंदर में जनवरी से फरवरी माह के दुरान एक निर्थ्य महोतसव का आयोजन भी किया जाता है इस समय यहाँ पर काफी अधिक संध्या में जो परियटक हैं वो अलग-अलग शेत्रों से भारत के अलग-अलग होने से यहाँ आते हैं और इस महोतसव में शामिल भी है सर्थ! चाहँ झाहँ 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 झाल झाल तो यह देखिये हम पहुंच गए है फिर से बीच के किनारे और यहां भी प्लान कर रहे हैं हम अपना कोई एक बढ़िया क्यासा स्नैक्स, क्यम्पिंग स्नैक्स और चाय यह आज का प्लान है तो पारो भी है यहां साथ में पारो आप अपने सब्स्क्राइबर्स और अपने व्यूर्स को कुछ कहना नहीं चाहोगी क्या अब क्या यह तो आप बोलोगी अब देखो हमारे साथ एक खुबसूरत सी जगह और लोग बीच कैंपिंगे मज़ें आज मतली है क्या हम सब कलर कॉड़्ियंटेड कप्ड़े पैन के घूबरे नों यह देख यह इपहल दिकाएगा आपको ड्रॉट मिल शो यू मैं झी कलर कॉबिनेशन में हूँ है रुद्रा वी सि कॉंबिनेशन में और पार्ल भी सि-कॉंबिनेशन में आज केंपिंग झाल झाल यख दोड़कार में से लुड़कार भूर को स्पाइब। वाव परो, एक्रवाज। वाथ वाथ अपनाइग्ग वाथ अपनाइग्ग क्या बनारीय तन्हेच हम बना रहा हैं बेड्भकोरे यंद्ट क्यासके पगोरे ब्रेड पकोडे एंड प्यास के पकोडे वाव कि आज अब मौसम भी अच्छा हो रहा है मौसम कुछ कह रही थी मौसम भी अच्छा हो रहा है ना और हम लोग ने लंच भी काफी हवी कर लिया था सौरी अलू के प्राटे इसले हम सब्सक्राइब का इटम बनाएंगे ब्रेट पकोडे बहुत है तो यह परो आपने क्या क्या इसमें डाल दिया है मैंने इसमें नमक खर दी थोड़ी से अजवाइन और अपमें डाल रहें तोड़ी सी मिर्ची और अजवाइन मिलगी आपको आप तो मना कर रहे थे मिली नहीं है वाओ गेट और लाल मिलच आपने डाल दी है में कम डाले है क्योंकि रूड़ी भी अजवाइन डाली है हल्दी डाली है हल्दी नमक डाला है और यह बेशन जिसको की हम ग्राम फ्लोर कहते हैं यह पारो ने लिया हुआ यहां पर और यह हमारी कढई जिसमें जिसमें ङवते अढर ये देखिये रुद्रा सेंग्ड र-u-d-y रुद्रा र-u-d-y रुद्रा हाँ र-u-d-y रुद्रा हा र-u-d-y रुद्रा हुँ- बताओ- और कोडों की तियारी शेफ पारो आज कल हर चैनल पर शेफ बने हो है न कोई शेफ है कोई शेफ A कोई शेफ B कोई शेफ S है हमारे पास भी शेफ P है शेफ पारो कोई है कि अँगार कोई अब करें ने बनाय है ब्रेट के पॉकोरे और अब अब बन रहे हैं यह देखिए बने ब्रेड के पॉकोडे और अब मेरी तर्ण आई थे प्यास के पॉकोड़े वाव तो शेफ सेंडी ने भी मोर्चा संभाल लिया है शेफ सेंडी बना रहे हैं प्याज के फकोडे करे हुआ जादा चल रहे है ना अब तो सी साइड पर तो हवा मिलेगी आपको दूडी ने खाने भी शू कर दिया है कैसा है बारू है लेटेंस कोच आप बड़ बड़ी हाँ तो नहीं अबड़ी केस्ट कर रहों त्याजवला त्याजवला शुट करने टेस्ट कर हों प्याजवला तो तो देखते हैं ब्रेड पकोड़ा है बहुत बढ़िया बनाया है तो यह जाय भी क्यार होगी यह बस करम गरम पकोड़े तो हम खाई रहे हैं तो यह बन चुके है हमारी चाय तो यह बनाया है तो दोस्तों आज बहुत ही खुबशूरस सा दिन एंजॉय करके अब हम जा रहे हैं वापस अपने गर आपको पसंद आया होगा हमारे डिडे कैम्पिंग का व्लॉग और एक खुबसूरस से नजारे जो हमने आपको दिखाए थैंक यू सो मच अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक करें व्लॉग को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ठैंक यू और सबसे इंपॉल्टन चीज जो परूल आपने बताई नहीं है प्लीस कमेंट आपके कमेंट्स जो हैं व्यू वह हमारे लिए बहुत इंपर्ण है हमारे लिए हमें पता चलता है कि आप कैसे व्लॉक पसंद कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो प्लीज कमेंट करना मत भूलिए और सबसे इंपॉर्टन चीज जो पारुल ने भोली है सब्सक्राइब करना मत भूलिए थैंक यू बाई सब्सक्राइब करना मत भूलिए और सबस्क्राइब कर रहे हैं